जय हिंद। Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो सेक्शन में दोस्तों हम नया टॉपिक लेकर के आए हैं और हम पढ़ने वाले हैं खाद्य निरीक्षक भर्ती परीक्षा एग्जाम प्रिपरेशन को लेकर के। हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012। चूँकि हम लगातार प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें हम लोग उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम और दोस्तों उससे रिलेटेड भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग क्लास में देख चुके हैं। तो हमारा आज का जो क्लास है दोस्तों क्लास नंबर 16 है। अगर आप पूरे 15 क्लास अगर आप नहीं अटेंड किए हो तो आप चेकआउट कर लीजिए, वहाँ से आप दोस्तों पूरी तरीके से जो है पूरी क्लास को आप अटेंड कर पाएंगे। प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए कौन सा बुक आपके लिए बेस्ट होगा मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझेंगे कि इसका परिचय, जिसमें कितनी धाराएं हैं, कितने भाग हैं और उसमें क्या-क्या दिया हुआ है और उसके बारे में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। प्रश्न यही पूछ देगा कि खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम छत्तीसगढ़ ये कब लागू हुआ? तो दोस्तों तो ये है 2013 में लागू हुआ, लेकिन बना कब है? 2012 में। ठीक है, तो इसमें से भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाएंगे, एक एक करके सभी चीज़ों का हम समझने की कोशिश करते हैं। चूँकि ये हमारा परिचय वाला पार्ट है तो सबसे पहले हम लोग ये समझ लेंगे कि इसमें कुल जो भाग हैं वो कितना भाग है। तो खाद्य एवं पोषण सुरक्षा अधिनियम में दोस्तों कुल जो है 14 भाग हैं और अगर इसमें कुल धाराओं की संख्या अगर पूछा जाए तो दोस्तों इसमें 34 जो है धाराएं हैं। सभी के बारे में एक एक करके देखेंगे। प्रश्न अलग से पूछता है दोस्तों कि भाग दो में क्या पूछा गया है, भाग दो मतलब अध्याय दो, ठीक है, अध्याय दो में क्या है, अध्याय चार में क्या है, तो अध्याय चार वाला जो है प्रश्न पूछा जा चुका है। तो चलिए एक एक करके सभी प्रश्नों को आ, आ, मतलब पूरे अध्याय को देखते हैं। तो पहला अध्याय है जो जिसमें प्रारंभिक जानकारी इसमें बताया गया है। जिस तरीके से हम संविधान पढ़ते हैं तो अनुच्छेद एक होता है जो संक्षिप्त नाम को बताता है, उसी तरीके से जो हमारा इसके लिए धारा एक है वो संक्षिप्त नाम एवं विस्तार एवं प्रारंभ की जानकारी देता है, और जो धारा दो है वो परिभाषाओं के बारे में बताता है। बहुत सारे ऐसे चीज परिभाषाएं होंगी जिसको संवैधानिक तरीके से अर्थात इनकी जो धाराएं हैं उस अकॉर्डिंग जो है पूरी तरीके से बताया गया है। ठीक है, तो इनके बारे में हम अलग से वीडियो जो आने वाला पार्ट में देखेंगे। उसके बाद अध्याय दो, अध्याय तीन एक एक करके सभी को देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए थोड़ा सा ओवरव्यू देख लेते हैं अध्याय दो का। तो अध्याय दो में दोस्तों खाद्य सुरक्षा एवं प्रावधान, तो मतलब खाद्य सुरक्षा से रिलेटेड क्या क्या प्रावधान बताया गया है इस अनुधाराओं में बताया गया है। ठीक है, तो धारा तीन कहता है कि अंत्योदय परिवारों, प्राथमिकता वाले जो परिवार हैं उसके, सामान्य परिवार वाले तथा रियायती मूल्य पर इनको सभी को क्या करना है, खाद्य सामग्री जो है प्राप्त करने का अधिकार है, इन सब के बारे में बताया गया है। उसी तरीके से जो धारा चार है जिसमें गर्भवती महिला, शिशुवती महिलाओं के लिए जो है पोषण सहायता के लिए वर्णित है। उसी तरीके से जो धारा पाँच है उसमें बच्चों के लिए पोषण सहायता के लिए बताया गया है। धारा छः है जिसमें छात्रावासों तथा आश्रमों में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए पोषण आहार एवं सहायता के लिए बात कही गई है। ठीक है, तो इसमें प्रश्न पूछता है कि गर्भवती महिलाओं एवं शिशु माताओं के लिए पोषण की सहायता किस धारा के अंतर्गत पूछा गया है, तो किस धारा के अंतर्गत आएगा, ये धार धारा चार के अंतर्गत आएगा। ये प्रश्न ये भी पूछता है कि गर्भवती महिलाओं तथा शिशु माताओं के लिए पोषण सहायता कौन सा अध्याय में है, तो अध्याय दो में है, ठीक है। प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि गर्भवती महिलाओं तथा शिशु माताओं के लिए पोषण सहायता किसमें है, तो खाद्य सुरक्षा के प्रावधान में है कि आपका आ, कहा जाए तो उसमें जो दोस्तों जैसे पहला ऑप्शन ये हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, आपदा एवं विपन विपंदी प्रतिबंध के अवस्था में, आपदा एवं बाढ़ के प्रबंधन के समय में। तो इस तरीके से इसमें प्रश्न घुमा करके पूछ देता है, ठीक है। तो इस तरीके से था दोस्तों यहाँ पास। और जो अनुच्छेद अर्थात धारा जो सात है उसमें क्या कहता है कि बच्चों में कुपोषण एवं निवारण के लिए प्रबंधन है, मतलब इनमें बहुत सारी योजनाएँ जो है आती है कि बच्चे जो है कुपोषित ना रहे, ठीक है। तो जो भाग दो है जो दोस्तों उसका नाम क्या है, खाद्य सुरक्षा के प्रावधान। तो खाद्य सुरक्षा के प्रावधान में तीन चार पाँच छः सात जो है हमने देखा है। अब देख लेते हैं अध्याय तीन, जिसमें विशेष समूह के लिए पात्रता जो है बताई गई है। विशेष समूह मतलब क्या हो जाएगा, विशेष समूह की पात्रताएं क्या होती है, जो धारा आठ में बताए गए हैं, इनके बारे में हम नेक्स्ट जो वीडियो आएगा डिटेल वाला उसमें हम देखेंगे, ठीक है। धारा नौ जो कहता है कि आपदा एवं आपदा, ठीक है, आपत एवं आपदा जो प्रभावित व्यक्ति हैं उनके लिए पोषण सहायता की व्यवस्था करना, जैसे कोरोना काल में आपको पता होगा कि इन सबसे जो है इन्हीं के तहत जो है दिया गया था, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं धारा चार, सॉरी अध्याय चार, जिसमें भूख की दशा में तत्काल राहत। जब ऐसी स्थिति आ जाती है राज्य के पास, क्योंकि दोस्तों आपको ये पता है छत्तीसगढ़ के पढ़ रहे हैं तो छत्तीसगढ़ जो है राज्य में आ जाएगा, है ना। तो ऐसा राज्य जब भूख से स्थिति में लड़ रहा हो तो ऐसी स्थिति में वहाँ के जो राज्य सरकार होते हैं वहाँ भूख में ना मरने दे, इसलिए क्या होता है तत्काल राहत की सुविधा दी गई है। धारा दस कहता है कि भूख की दशा में राहत प्रदान हेतु मार्गदर्शिका देगा। उसी तरीके से जो धारा ग्यारह है जिसमें भूख की दशा में राहत प्रदान करने का स्थायी निकायों का उत्तरदायी है। स्थायी निकाय मतलब क्या हो जाएगा, इसमें कौन कौन सा आ जाएगा, जैसे आप ग्राम में रहेंगे तो ग्राम पंचायत वाला करेगा, अगर आप नगर में रहते हैं तो नगरीय निकाय वाले करेंगे, ठीक है। तो कहीं आपको जो है मुख्यमंत्री को ये या फिर प्रधानमंत्री को क्वेश्चन की जरूरत नहीं है, इसमें जो है पूरी तरीके से जो कार्य करेगा स्थानीय निवासी करेंगे, ठीक है, स्थानीय निकाय के लोग ही करेंगे। जैसे अगर आप नगरीय निकाय में आ जाते हो तो वो उस, वो पूरी अंडर में किस में आ जाएगा, सीएमओ के क्षेत्र में आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं भूख से तत्काल राहत देने का जो बताया गया है वो धारा बारह के अंतर्गत बताया गया है, क्योंकि भूख से ही तत्काल उसमें क्या हो गया, राहत दिलाया गया है। ये जो प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न पूछा जा चुका है कि भूख की दशा में तत्काल राहत देने का जो प्रावधान है कौन सा भाग में दिया गया, अर्थात कौन सा अध्याय में दिया है, तो अध्याय चार में दिया है, ठीक है। तो आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर अगर आपके पास होगा तो एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न जो है आ चुका है। देखिए देखते हैं अध्याय पाँच। अध्याय पाँच जो है राज्य सरकार की जो योजनाएं हैं, बहुत सारी योजनाएं जो हैं इसमें चलती है, अंत्य योजना योजना है, ठीक है, जिसमें उसी तरीके से वृद्धा पेंशन भी योजना है इसी में ही आता है, ठीक है। तो उसी तरीके से देखते हैं अध्याय छः, जिसमें क्या है राज्य सरकार द्वारा वित्तीय दायित्व जो है उनके बारे में बताया गया है। धारा चौदह।
राज्य सरकार का वित्तीय दायित्व। उसके बाद अध्याय सात है, जिसमें अंत्योदय परिवारों एवं प्राथमिकता वाले परिवारों का विशेष कमजोर सामाजिक समूहों की पहचान करना। मतलब कहीं ना कहीं इनका क्या होता है, ऐसे बहुत सारे व्यक्ति होते हैं जिनका जो उसकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर नहीं होती, लेकिन उनका जो नाम है अंत्योदय परिवार योजना में शामिल होता है, प्राथमिकता वाले जो परिवार होते हैं उसमें शामिल होता है। तो कहीं ना कहीं उन चीज़ों को पहचानना और उनका नाम वहाँ से हटाना और जो वाकई में इसके हकदार हैं उनके लिए क्या करना, नाम जोड़ना, उनके लिए ये सब कार्ड जो है प्रोवाइड करना, ये सब काम जो है अध्याय सात के तहत होता है। इसके लिए कोई विशेष आर्टिकल नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अलग से अगर देखें इसमें, है ना, तो जो धारा पंद्रह है और धारा सोलह है ये इसी के अंतर्गत ही आता है, जिसमें क्या होता है, परिवार तथा विशेष रूप से कमज़ोर सामाजिक समूहों की पहचान से मार्गदर्शित करना एवं उन्हें सरकार तक अब जो है पूरी तरीके से जानकारी देना। उसी तरीके से अंत्योदय प्राथमिकता तथा सामान्य परिवारों की सूची का सार्वजनिक क्षेत्र में प्रदर्शन करना। मतलब सार्वजनिक क्षेत्र ऐसा बहुत जगह होते हैं जहाँ पास क्या होता है, पूरी तरीके से सार्वजनिक किया जा सकता है, किसको, सूची को, ठीक है, परिवारों की सूची को। और उसके बाद वो कोई भी चीज़ है जिसको सार्वजनिक नहीं किया जा सकता, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ सूची को ही सार्वजनिक किया जा सकता है, किसमें, धारा सोलह में। अब बात कर लेते हैं अध्याय आठ। अध्याय आठ में महिला सशक्तिकरण के लिए विशेष रूप से इसमें जो है प्रावधान दिया गया है धारा आठ सत्रह में, जिसके तहत अध्याय आठ है महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जो राशन कार्डधारी है उनको जो है पूरी तरीके से आ, अगर घर घर में कोई मुखिया महिला है तो उनका जो अठारह वर्ष से अधिक आयु है तो वो जो है कहीं ना कहीं वो परिवार की मुखिया होगी। तो राशन कार्ड में किसका नाम रहेगा, महिला का होगा, ठीक है। तो ये किसमें बताया गया है, धारा सत्रह के अंतर्गत जो है बताया गया। किस अध्याय में बताया गया है, अध्याय आठ में बताया गया है महिला सशक्तिकरण के अनुसार, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अध्याय नौ, जिसमें स्थानीय निकायों की भूमिका। स्थानीय निकायों की भूमिका मतलब जो ऐसी स्थिति आ जाती है जब आपदा हो गई या है ना भूखमरी की स्थिति आ गई, तो कौन ना कौन कौन सहायता करेगा उस समय। भाई कोई अगर सेंट्रल में बैठा है, रायपुर में बैठा है या फिर दिल्ली में बैठा है तो वो तो सहायता करने नहीं आएगा ना। तो उस समय क्या होता है, स्थानीय निकाय जो है सामने आती है। स्थानीय निकाय में अगर आप ग्राम पंचायत है तो पंचायत के लोग आएंगे, नगरीय निकाय है तो नगरीय निकाय के पार्षद एवं जो पंचायत के जो अध्यक्ष हैं वो सामने आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों किसमें बताया गया है, ये अध्याय सॉरी धारा अठारह में बताया गया है स्थानीय निकायों का कार्य। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अध्याय दस, जिसमें शिकायत निवारण प्रणाली। अगर देखिए अगर कोई आ गया, कोई ऐसा समस्या आ गई जिसमें आपको क्या है शिकायतें हैं, तो उसके लिए भी इसमें जो है प्रावधान दिया गया है। अध्याय दस कहता है जो शिकायत है निवारण प्रणाली के बारे में बताया गया है। तो उन्नीस जो धारा है उसमें कहता है कि आंतरिक शिकायत निवारण प्रणाली पहला है और दूसरा है छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम दो हज़ार ग्यारह अधीन सेवा की अधिसूचना, ठीक है। क्यों ना क्यों क्यों कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो है पूरी तरीके से पहले से ही जो है बना हुआ तैयार था, उसी तरीके से पूरी तरीके से शेड्यूल जो है उठा करके इसमें डाल दिया है, ठीक है। तो खाद्य संरक्षण जो है इसमें छत्तीसगढ़ का 2012 में, तो इसको जो है कंप्लीट करके इसी में इंक्लूड कर दिया गया है और क्या नाम दे दिया गया है, धारा 20, ठीक है। तो अगर आप संविधान में पढ़ोगे दोस्तों धारा 20, तो धारा 20 क्या है, तो आपको पता है कि कोई भी व्यक्ति को एक के बाद दूसरी बार, मतलब दो बार सज़ा देने की प्रावधान नहीं है। किसमें, संविधान की बात करूँ, संविधान का जो अनुच्छेद 20 है उसमें, ठीक है। तो आपको पता होगा इसके बारे में, जैसे कोई एक व्यक्ति है जो एक बार मर्डर करके आ, आ चुका है, है ना, मर्डर करके आया, उसको बाद जो है उसको सात साल या दस साल की सज़ा हो चुकी है, लेकिन बाद में छानबीन से जब पता चला उसको कि वो एक नहीं पांच मर्डर कर दिया गया है उसके द्वारा, तो वो है दोस्तों कहीं ना कहीं उनके लिए फिर से उसको सज़ा नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो मतलब एक का कार्य के लिए उसको एक ही बार सज़ा दिया जाएगा, अगर उसमें छानबीन के दौरान अगर उसमें और भी आती है कुछ तो उसमें और सज़ा उसको नहीं दिया जा सकता, ठीक है। मैं किसको बता रहा था, संविधान को बता रहा था। तो ये हम लोग पढ़ रहे हैं अभी खाद्य निरीक्षक का। तो धारा 20 क्या कहता है, छत्तीसगढ़ लोक सेवा गारंटी अधिनियम 2011 के अधीन सेवाओं की सूचना। तो अध्याय 11 जो कहता है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार। तो कहीं ना कहीं सभी जो है लक्ष्य को लेकर के central government and state government जो है कहीं ना कहीं शेड्यूल बनाते हैं और इसके तहत जो है अपनी जो लक्षित भाग है उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो अनुच्छेद 21 कहता है कि लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में आवश्यक सुधार करने हेतु राज्य सरकार की जो है प्रमुख शक्ति हैं, जिसके तहत जो है नए नए रूल्स रेगुलेशन एवं जो है लाते रहते हैं, ठीक है। तो इन्हीं के बारे में हम लोग देखेंगे। अध्याय 12 जो है उसमें पारदर्शिता एवं जवाबदेही के बारे में बताया गया है, जिसमें बाईसवां अनुच्छेद कहता है, धारा कहता है कि लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित अभिलेखों का प्रकटन होगा। और जो अनुच्छेद अर्थात धारा तेईस है जिसमें स्थानीय निकाय द्वारा सामाजिक सामाजिक जो अंकछेद अंकेक्षण है वो उनको करने के बारे में बताया गया है। और साथ ही साथ एक और बनेगा जो है निगरानी समिति, जो इन सभी का जो है पूरी तरीके से निगरानी करेगा। किसमें, पारदर्शिता एवं जवाबदेह की जो बारे में बताया गया है, कौन सा अध्याय है, अध्याय बारह है। चलिए देख लेते हैं अध्याय तेरह। अध्याय तेरह में जो है दोस्तों अपराध से रिलेटेड एवं उनके शक्ति, ठीक है। तो जैसे अपराध कर दिया तो उसके लिए कौन सा दंड दिया जाएगा और उनके पास क्या क्या है, पावर है, उनके बारे में बताया गया है। तो अनुच्छेद अर्थात धारा 25 कहता है कि अधिनियम के अधीन, ठीक है, अधिनियम के अधीन पात्रता प्रदान करने की जो कार्यवाहियाँ हैं उनको विनिमय, मतलब उनसे पात्रता है उनके प्रदान करने का जो कार्यवाही करने का जो विनिमय है कहीं ना कहीं ये इसमें बताया गया है। और जो आर्टिकल 26 अर्थात धारा 26 है, तो दोस्तों मैं अगर मैं आर्टिकल बोलूँ या अनुच्छेद बोलूँ या धारा बोलूँ तो वो एक ही है, ठीक है। जो यहाँ पर पच्चीस छब्बीस जो बता रहा हूँ ना वो सभी एक ही हैं। अगर मैं अध्याय बोलूँ, भाग बोलूँ तो ये वाला है, ठीक है। तो ऊपर में जो दिया है वो, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, तो यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पर जो है धारा छब्बीस दिया गया है, उसमें छत्तीसगढ़ सार्वजनिक वितरण प्रणाली नियंत्रक आदेश दो हज़ार चार के प्रावधानों का उल्लंघन करता है तो उस समय दंड देने के लिए प्रावधान दिया गया है, ठीक है। अब लास्ट जो अध्याय है अध्याय चौदह, जिसमें खाद्य नागरिक कल्याणकारी योजनाओं के बारे में बताया गया है। बहुत सारे कल्याणकारी योजनाएं हैं, इन सब के बारे में हम देखेंगे किसमें बताया गया है। ये अनुच्छेद अर्थात आर्टिकल ट्वेंटी सेवन अर्थात धारा सत्ताईस में डिटेल तरीके से बनाया गया है। और ये जो है पूरी तरीके से योजना जो है राज्य के ऊपर डिपेंड होगा, ठीक है। और ये जो है राज्य बनाता है, राज्य सरकार द्वारा बनाई जाती है और पूरे राज्य में लागू होता है। उस राज्य के बाहर जो है ये योजनाएँ लागू नहीं होती है, ठीक है। तो अब देखते हैं धारा अट्ठाईस, जिसमें अधिनियम के अधीन शक्तियों का प्रयोजन दिया गया है। उसी तरीके से धारा उनतीस है, जिसमें अनुसूचियों में संशोधन की शक्ति, देखिए अगर ऊपर का जो अनुसूची बना हुआ है जिसमें संशोधन करने के बाद बताया गया है। देखिए अब अनुसूची क्या होता है, जिसमें कौन से कार्ड वाले को कितना किलो चावल देना है, ठीक है, और कितना रुपए किलो के हिसाब से देना है। तो इन सब का जो अनुसूची है ना, इसमें बताया गया है कि कौन सा कलर का जो है राशन कार्ड होगा, किन किन को क्या क्या योजनाएँ मुफ्त मिलेगी और किन को जो है पैसा देना पड़ेगा, कितना पैसा देना पड़ेगा, इन सब का जो है निर्धारण किया जाता है, ठीक है। तो नियम बनाने की जो शक्ति है अनुच्छेद अर्थात धारा तीस में है और अनुश जो अनुसूची है उसको संशोधन करने की जो शक्ति है वो उनतीस में है, ठीक है। तो उनतीस तीस आप याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये जो है अध्याय चौदह के अंतर्गत आता है। अब देखते हैं, देखिए जो मैंने बताया था अनुसूची है ना, तो अनुसूची एक और दो जिसमें जो है देखिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत खाद्य पदार्थों की जो पात्रताएं हैं उन सब के बारे में अनुसूची एक कहता है और अनुसूची दो कहता है पोषण मानक, मतलब किस व्यक्ति का अगर उम्र जो है बच्चा है ना, क्योंकि बच्चे को क्या दिया जाता है जब तक वो चौदह वर्ष तक नहीं हो पाता, ठीक है, तो उसको क्या दिया जाता है, कुछ इन योजनाओं के तहत उनको पोषण आहार दिया जाता है, क्योंकि बच्चे को कुपोषित नहीं रखना है, है ना। और ये जो है कहीं ना कहीं जो है पूरी तरीके से स्कूल में होता है, ठीक है। स्कूल में जो निःशुल्क मिड डे मील जो चलता है इसी के अंतर्गत ही चलता है, ठीक है। तो ये जो है इसमें सुधार करने का जो अधिकार है उनतीस को और सुधार करने का जो नियम है वो तीस में बताया गया है, ठीक है। अब देख लेते हैं इकतीस है, जैसे में क्या हो गया, इसमें विद्यमान योजनाएं, मार्गदर्शिका, आदेश एवं खाद्य संबंधी मापदंड बनाया जाना, बना मतलब मापदंड का बना रहना है। और साथ ही साथ इसमें कठिनाइयों के निवारण की जो शक्तियां हैं कहीं ना कहीं इसमें बताया गया है। कहीं ऐसी कठिनाइयाँ आ गई जिसको सॉल्व नहीं हो रहा है तो उसमें नियम को बदल करके या फिर उसमें कुछ संशोधन करके जो है निराकरण करने का जो अधिकार है इसमें दिया गया है। और नेक्स्ट है इसमें धारा तैंतीस, जिसमें अप्रत्याशित कृत्यों की दशा में राज्य सरकार का दायित्व। अगर ऐसी स्थिति आ जाती है जो अकृत्य है, ठीक है, अप्रत्याशित कृत्य है, तो ऐसी दशा में कौन जिम्मेदार होगा, राज्य सरकार जो है जिम्मेदार होगा। इसी कारण जो सारी शक्तियां हैं इसमें राज्य सरकार में निहित है।
जो लास्ट जो इसमें धारा है धारा चौंतीस, जिसमें अधिनियम किसी अन्य योजना या विधि के अल्पीकरण में नहीं होगा, तो ये इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको याद रख सकते हैं। तो ये थी दोस्तों पूरी जानकारी, पूरे तरीके से हमने देखा कि इसमें जो कौन-कौन सी जो है भाग हैं और कितनी धाराएं हैं, सभी धाराओं में किस चीज़ का वर्णन है। तो यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है, अगर आप नहीं लिखे हो तो दोस्तों कॉपी में एक एक करके लिखते जाइए और जो है आप इसको याद रखिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए देखेंगे दोस्तों नेक्स्ट पार्ट जो आएगा हमारा छत्तीसगढ़ खाद्य पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012 का अध्याय एक, अध्याय दो, अध्याय तीन करके अध्याय चौदह तक हम पढ़ेंगे। तो वीडियो जिस तरीके से लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है कि वीडियो जितना लंबा बनेगा दोस्तों कोशिश करूँगा कम बने कम, और उसी के साथ साथ जो है पूरी जानकारी कम समय में आपको मिल सके, ठीक है। तो उसी के अनुसार हम देखते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जो चीज़ अगर आपको डाउटफुल है नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछेगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और वीडियो को दोस्तों अब अच्छे से समझिए, उसी के अकॉर्डिंग जो है आप प्रिपरेशन कीजिए, क्योंकि यहीं से ही प्रश्न घुमा फिरा करके आने वाला है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।